नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि पिछले कुछ वीडियोस से मैं आपको अरिष्ट के बारे में बता रहा हूं, अरिष्ट जो महाकष्ट है, जो बहुत ही ज्यादा गहरा कष्ट होता है, वो कब होता है, कुंडली में कैसे ग्रहों के योग हों तो अरिष्ट होता है। तो ये मैंने पीछे भी आपको बहुत सारी वीडियोस में बता दिया है। अभी भी उसी क्रम में या उसी श्रृंखला में कुछ और वीडियोस भी है जिसमें अरिष्ट के बारे में दिया गया है। और ये मैं आपको फिर एक बार याद दिला दूं कि ये जो अरिष्ट योग हैं सारे, ये सारे सारावली से लिए गए हैं। वहां पर अरिष्टाध्याय के नाम से पूरा चैप्टर है, उसी को मैं बता रहा हूं। कोई अलग चीज या कोई अपने आप से चीज नहीं बता रहा। ये सब चीज शास्त्रों लिखित चीज है सर। या तो यमनों ने कहा है, या सत्याचार्य ने कहा है, या कल्याण वर्मा ने सारावली के अंदर इसका वर्णन किया। तो आज हम पढ़ते हैं विदेशस्थ पिता का योग। अगर पिता विदेश में हो और कब होगा और कैसे अरिष्ट होगा, उसके बारे में इस श्लोक में कहा गया है। और श्लोक कह, श्लोक कहता है चर राशि गते सूर्य, यानी अगर सूर्य चर राशि में हो, दिन जन्म दिन जन्म निवीक्षिते कुपुत्रेण, और दिन में जन्म हो, चर राशि में सूर्य हो और दिन में जन्म हो, कुपुत्रेण कथयत्यम विदेशयातम जातस्य शरीर कर्तारम। क्या बोलते हैं ये? ये कहते हैं कि चर राशि में सूर्य है और दिन के समय का जन्म है, तो ऐसे में और मंगल उसको देखे, मंगल उसको देखे तो क्या होगा? तो बालक का पिता विदेश में होता है, बालक का पिता विदेश में होता है। यदि रात में जन्म हो, अब जन्म अगर मान लिया दिन की बजाय रात में है, और चर राशि में शनि हो, शनि चर राशि में हो और रात में जन्म हो। हम चर राशि, स्थिर राशि, द्वितीय राशि के बारे में तो जानते ही हैं। तीन तरह की राशियां होती हैं, पहली, चौथी, सातवीं और दसवीं राशि चर राशि। तो चर राशि में शनि हो, रात में जन्म हो और सूर्य को देखे शनि चर राशि में बैठ के, तो बालक के पिता विदेश में होता है और उसका वहां अरिष्ट होने की संभावना। मंगल व शनि चर राशि में, दो ग्रह मंगल व शनि दोनों चर राशि में होने चाहिए। अगर लगन आपका चर राशि का है तो केंद्र में सारी चर राशि आएंगी, ये आप कभी भी देख सकते हैं। तो अगर मंगल शनि दोनों केंद्र में बैठे हुए हैं तो वो दोनों चर राशि में होंगे। और रात में जन्म हो तो पिता, बालक का पिता प्रदेश में ही अरिष्ट को प्राप्त कर चुका हो। बहुत इंपॉर्टेंट श्लोक है। मंगल व शनि चर राशि में हो और रात में जन्म हो तो बालक का पिता प्रदेश में ही अरिष्ट को प्राप्त कर चुका होता है। अन्य अरिष्ट वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं यत्रस्थ स्ते त्रस्त स्वपुत्र रुधिरांग संगत सूर्य प्राग जन्मनो निर्दतम कथयति पितरम प्रसूतस्य। वो कहते हैं किसी भी राशि में सूर्य का मंगल व शनि से योग हो जाए, किसी भी राशि पहले से लेकर बारहवीं राशि तक अगर सूर्य का मंगल व शनि से योग हो तो बालक का पिता उसके जन्म से पूर्व ही अरिष्ट को प्राप्त हो चुका हो, उसके जन्म से पूर्व ही उसको प्रॉब्लम हो जाती है, कष्ट हो सकता है बालक के पिता। ये भी, भी बहुत इंपॉर्टेंट श्लोक है जो आपको ध्यान रखना है कुंडली के अंदर। फिर कहते हैं जन्माष्ट सप्तष्ट द्वादशे संस्थितेतु, यानी लग्न में, अष्टम भाव में, षष्ठ छठे भाव में, द्वादश बारहवें भाव में अगर पाप ग्रह, जैव पापेशु, अगर पाप ग्रह हो तो माता सुतेन सार्धम प्रियते नास्त्रियंत्रम संदेह है, तो माता व बालक का परम अनिष्ट संभव है, ऐसा कहना चाहिए। अगर पहले आठवें, सातवें, छठे व बारहवें भावों में पाप ग्रह बैठे हों तो माता पिता का, माता और बालक का परम अनिष्ट संभव होता है। अगर इसी योग में छठे बारहवें भाव में पाप ग्रह हों इसी योग में, तो बालक का अरिष्ट होता है, लेकिन माता को कोई कष्ट। और यदि पहले सातवें आठवें भाव में पाप ग्रह बैठे हैं तो माता का अरिष्ट होता है, बालक को कोई कष्ट नहीं। तो ये कष्ट है। देखिए अरिष्ट की बात दी गई है यहाँ पे। अरिष्ट का मतलब होता है कष्ट होना, ऐसा नहीं कि कोई आप उसको उस तरह से लें। ये अरिष्ट का मतलब होता है कष्ट होना। कष्ट जो होता है यहाँ थोड़ा गंभीर कष्ट होता है, बीमार हो सकता है बच्चा, चोट लग सकती है बच्चे को, या कोई भी चीज ऐसी हो सकती है जिससे थोड़ा दुख हो, तो उस चीज के लिए हम उसको अरिष्ट बोलते हैं कि भाई किसी का फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो गई तो हम कहते हैं उसका बेचारे का अरिष्ट हो गया, फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो गई, नुकसान हो गया उससे बहुत ज्यादा। किसी को बीमार हो गया तो हम कहते हैं ये अरिष्ट है एक तरीके से, क्योंकि वो बीमार पड़ गया। तो वही चीज इन श्लोकों में दी गई है। तो यदि पहले सातवें आठवें भाव में पाप ग्रह बैठे हैं तो माता का अरिष्ट व बालक जो है उसे कुछ नहीं होता, माता का अरिष्ट होने की पूरी संभावना होती है। नेत्र विकार रोग, नेत्र विकार रोग के बारे में भी बहुत अच्छा बोला हुआ है। ये सारे अरिष्ट अध्याय में दिए हुए तो सारावली के अंदर। वक्रो वा सौरो वा द्वादश संस्थो नयन हंता दक्षिणयनम सौरो वाम मथांगरको धन्यात। द्वादश भाव में मंगल या शनि, बारहवें भाव में मंगल या शनि नेत्र नाशक हो। शनि से दाईं आंख और मंगल से बाईं आंख का कष्ट, ये ध्यान रखिएगा। अगर किसी के बारहवें भाव में मंगल या शनि है, मंगल बैठा है या शनि बैठा है तो वो नेत्र रोग पैदा करता है। अगर बारहवें भाव में मंगल बैठा है तो दाईं बाईं आंख में, और बारहवें भाव में शनि बैठा है तो दाईं आंख में रोग होना संभव। तो वो आदमी को, इंसान को इस तरीके से पहले से ही प्रिकॉशन ले लेनी चाहिए। सूर्य व चंद्रमा साथ साथ बारहवें भाव, अगर बारहवें भाव में सूर्य और चंद्रमा बैठे हों तो बालक जन्म से ही प्रॉब्लम हो सकती है, आप ये ध्यान रखने की बात। तो बारहवें भाव में ग्रहों का बैठना थोड़ा सा अच्छा नहीं मानता। और सूर्य व चंद्रमा बारहवें भाव में बैठे हों, साथ ही छठे नवे भाव में भी पाप ग्रह होना आवश्यक। ऐसे ही नहीं खाली कि सूर्य चंद्रमा बारहवें भाव में बैठे हैं तो आपने कहा कि जन्म से ही नेत्र रोग होगा उसको, ऐसा नहीं। उसके साथ छठे और नवे भाव भी, जो छठा भाव जो रोग ऋण शत्रु का भाव है, नवा भाव जो भाग्य का भाव है, उनके अंदर भी पाप ग्रह का होना आवश्यक है। पाप ग्रह मीन्स राहु, केतु, मंगल, शनि, क्योंकि सूर्य चंद्रमा तो वहां पे आ गए दोनों। राहु, केतु, मंगल, शनि में अगर छठे नाइन में, छठे नवे भाव में बैठे हों, इनमें से दो ग्रह भी कम से कम, और सूर्य और चंद्रमा साथ साथ बारहवें भाव में हो, तो बालक को जन्म से ही नेत्र का रोग होता है। अथ वाप्यनाते तरयुते द्वादशे भेवापि जय मानस्य अत्रापि हरेण्यनम दक्षिण बर्क शशि स्वयं। ये क्या बोलते हैं? ये बोलते हैं द्वादश भाव में अकेले सूर्य या चंद्रमा भी नेत्रनाशक। बारहवें भाव में अकेले अगर सूर्य बैठा है या चंद्रमा बैठा है तो भी आंख में कष्ट होता है। सूर्य से दायां व चंद्रमा से बायां नेत्र कष्ट। देखिए वहां पे भी शनि और मंगल का भी दिया, तो बड़ा ध्यान रखना पड़ता है कि कौन सा ग्रह आपके बारहवें भाव में बैठा है। सूर्य बैठा है तो दाईं आंख में, चंद्रमा बैठा है तो बाईं। इस तरह का कष्ट इंसान को हो सकता है। यदि लगन में राहु व सप्तम में सूर्य हो तो बालक निसंदेह प्रॉब्लम होती है इसको आंख के अंदर। तो ये चेक कर लेना चाहिए कि लगन में राहु या सप्तम में सूर्य तो नहीं, तो ऐसे में आंखों का प्रिकॉशन उसको लेती रहे हमेशा। जब भी मौका मिले आंखों टेस्ट कराए, आंख को दिखवाए, ताकि आंख में कोई रोग ना, क्योंकि लगन में राहु व सप्तम में सूर्य थोड़ा ये प्रॉब्लम क्रिएट। धन भावे द्वादशभे चंद्र सूर्यश्च निष्ठितो यत्र तत्रापि भवत्यनन्दो यद्य अष्टमे व्यपो वापो। ये कहता है कि दूसरे बारहवें में सूर्य चंद्रमा हो और छठे आठवें दोनों दुख भाव में पाप ग्रह बैठे हों, दोनों में पाप ग्रह होना चाहिए। दूसरे ये योग इतनी आसानी से बनते नहीं, इसलिए इसमें कोई घबराने की आवश्यकता नहीं है जरा सी भी। तो बालक को नेत्र रोग पहले शास्त्रों में ऐसी लिख दिया करते थे स्पष्ट शब्दों में, ऐसा नहीं है, लेकिन उसके हिसाब से हाँ, पर रोग जरूर हो सकता है, ये बात नेत्र रोग है। अगर दूसरे बारहवें में सूर्य बैठ चंद्रमा हो तथा छठे आठवें में दोनों में पाप ग्रह बैठे, छठे स्थान में चंद्रमा हो, आठवें में सूर्य हो, नवम में शनि और सेकंड स्थान में मंगल हो, तो भी बालक को नेत्र रोग होता है निसंदेह। छठे स्थान में चंद्रमा, आठवें में सूर्य, नवे में शनि व सेकंड हाउस में अगर मंगल हो तो भी ये पैदा। और नेत्र रोग के बारे में क्या कहा गया है? आठवें या बारहवें भाव में दिनकर सुतेन सहितो निधने चांत्यते समाश्रित चंद्र। ये कहते हैं कि आठवें या बारहवें भाव में चंद्रमा शनि से युक्त, तो वायु विकार या कफ विकार से दृष्टि में विकार आती है। देख लीजिए कि आठवां या बारहवां भाव चंद्रमा शनि से युक्त है। अगर आपका आठवें भाव में चंद्रमा या शनि बैठे हैं, बारहवें भाव में चंद्रमा या शनि, चंद्रमा और शनि बैठे हैं, दोनों, माफ कीजिएगा, आठवें भाव में या बारहवें भाव में चंद्रमा व शनि दोनों बैठे हैं, तो वायु विकार से या कफ विकार से नेत्र में रोग हो सकता है, क्योंकि शनि वायु विकार का कारक है, वायु दोष देता है, और चंद्रमा कफ दोष। यदि अन्य अशुभ ग्रह की दृष्टि भी हो तो फिर तो प्रॉब्लम आंखों के अंदर बहुत प्रॉब्लम। उक्त योग में जो ऊपर योग दिया गया है, अष्टम भाव से दक्षिण नेत्र व द्वादश भाव से वाम नेत्र सम, यदि शुभ दृष्टि हो तो नेत्र रोग की संभावना कुछ समय के लिए कम हो जाती है या लंबे समय में। कई लोग होते हैं ना, कई बच्चे जो होते हैं वो चश्मा लगाते हैं बहुत सालों बाद, तो इस तरह की स्थिति भी बन जाती है। इसी पद्धति से शनि मंगल सूर्य के साथ चंद्रमा अगर दूसरे बारहवें छठे आठवें में हो तो भी अनेक विकार या रोगों से दृष्टि विकार पैदा हो। दृष्टि विकार से नजर की कमजोरी, आंखों में महंगापन आता है, पानी बहना, अधिक लाली, इस तरह की चीजें हो जाती। तो ये थे नेत्र विकार। अगली वीडियो में मैं आपको कान के विकार वगैरह के बारे में बताऊंगा। तो आशा करता हूं आपको समझ में आए होंगे। समझ में आए हो तो काइंडली लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपके सब्सक्राइब करने से, शेयर करने से मोटिवेशन बढ़ता है। कमेंट्स कीजिएगा जरूर, और कमेंट्स जरूर दीजिएगा, जितने कमेंट्स आप लिख सकते हैं astrology में, कि जो आपकी कंफ्यूजन्स हैं या जो आपको नहीं समझ में चीज आ रही हैं उनके बारे में आप astrology में कोई ऐसी चीज है तो आप कमेंट्स में लिख के भेजिए उसको। हम एक इंटरव्यू की फॉर्म में या लाइव की फॉर्म में आपके सामने आएंगे और ये सारे प्रश्नों का आपके जवाब, आपके सारे प्रश्नों का हल वहां मिलेगा। इसके अलावा हम लोग बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं मेडिकल astrology के मेडिकल astrology मेडिकल रेमेडीज के ऊपर, एडवांस astrology के ऊपर, कैरियर या प्रोफेशन के ऊपर, टैरो कार्ड के ऊपर। अगर आप में से कोई भी किसी भी कोर्स में इंटरेस्टेड हो तो अपना नामांकन करा सकता है दिए गए। तब तक के लिए धन्यवाद।